सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं स्वस्त निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टेप्स पाएं एक अध्यन के अनुसार दुनिया में सो में से सत्रा लोग किड्नी की समस्याओं से पीडित हैं 80% लोग अस्पताल में तब पहुशते हैं जब उनके किड्नी की समस्या अंतिम स्टेज में होती है डाइवेटीज और हाई ब्लड प्रेशर के रोगियों के मामले में स्थेती और भी कम भीर है डाइवेटीज और हाई बलड प्रेशर के रोगियों में किड्नी फेल होने की संभावना 10 गुना अधिक होती है किड्नी हमारे शरीर का प्राकर्टिक फिल्टर है या रक्त को साफ करता है और हमारे शरीर को हानिकारिक टॉक्सिक वेस्टेज से छुटकारा पाने में मदद करता है किड्नी को अक्सर हमारे शरीर में पानी की मात्रा से जोड़ कर देखा जाता है लेकिन किड्नी की एक अन्य महत्तपून भूमे का भी है इलेक्टोलाइट बैलेंस जो शरीर के महत्तपून अंगोप के समुचित कारे के लिए बहुत महत्तपून है संचेप में कहें तो स्वस्त किड़नी हमारे स्वस्त सरीर के लिए बहुत महत्तपून है मेरा मानना है कि अब आप समझ गए होंगे कि अपनी किड़नी के देखबाल करना कितना महत्तपून है अब मैं आपको अपनी किड़नी को स्वस्त रखने के लिए कुछ महत्तपुन टिप्स बताऊंगी पहला परियाग पानी पीए परियाग पानी पीने से मेरा मतलब है कि आपको ना तो ज्यादा पानी पीना चाहिए और नहीं बहुत कम पानी पीना चाहिए एक स्वस्त व्यक्ती को रोजाना 10-12 ग्लास पानी पीना चाहिए नियमित अंतराल पर थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहे एक बार में भारी मात्रा में पानी निश्चित रूप से स्वास्ते विससग्यों द्वारा रिकमेंड नहीं किया जाता है दूसरा अपना रूटीन यूरीन चेकप करवाए अधिकांस लोगों को अपनी किड्नी की गंभीर समस्या के बारे में तब पता चलता है जब या पहले से ही 65% छती ग्रस्त होती है रूटीन यूरीन चेकप आपको सीरम किराटिन और यूरीन प्रोटीन के बारे में बताता है जो किड्नी के हेल्थ को जानने में मदद करता है तीसरा अपने नमक के सिवन को नियंतरन करें नमक हमारे शरीर के लिए महुत्त पूर्ण है लेकिन रोज कितना नमक खाना परियाप्त है। इसे सग्यों का कहना है कि एक स्वास्वेक्टी को रोजाना चार ग्राम से अधिक नमक नहीं खाना चाहिए। नमक का अधिक सेवन ना केवल रक्त चाप बढ़ाता है बलकि किड् को भी नुकसान पहुंचाता है। इस प्रकार अपने नमक के सेवन को कंट्रोल में रखें। चौथा अपनी दिन के शुरुवात नीम्बू और गुंगुने पानी के साथ करें। तति दिन सुबह सबसे पहले एक सथ दो चमश नीम्बू का रस एक ग्लास गुंगुने पा हम सभी जानते हैं कि मोटापा सौ बिमारियों का कारण है। लेकिन इसका सबसे ज्यादा हानिकारक प्रवाव हमारे दिल पर होता है। मोटापा ना केवल हिर्दे रोक को जोखिम को बढ़ाता है बलकि किड्नी के समाने काम काल पर अतरिक दवाब भी डालता है। इस प्रक किड्नी समय में किड्नी पर बहुत हानिकारक प्रवाव डालते हैं। कुछ पैंट किलर्स में परयोग किए जाने वाले इंग्रीडियन्ट किड्नी पर बहुत नकरात्म प्रवाव डालते है। इस प्रकार डॉक्टार्स कैसे सलाhn नेले के बाद ही पेंग cuzडर्स क है इस प्रकार धुमरपान का उप्योग ना करें आठमा पानी से भरपूर फल और सब्जियां क्षाएं तर्बूज संतरा आम ककडी पालक ब्रॉकली इत्यादी जैसे फल और सब्जियां पानी की मात्रा से भर पूर होते हैं ये फल और सब्जियां आवस्ट विटामिन और खनीजों से भी भरे होते हैं जो आपके किद्नी के लिए अच्छे होते हैं इस प्रकार आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आप दिन में कम से कम एक वाटर रिच फल या सब्जी जरूर खाएं नौमा ओईली और जंग फूट से बचें ऐसा मत सोचो कि ओईली और जंग फूट के वल मुटापा कोलेस्ट्रॉल और हिर्दे रोगों से जुड़ा हुआ है इस प्रकार के खादे पदार्थ आपके किद्नी के लिए भी हानिकारक होते हैं क्योंकि किद्नी से जूड़ी आर्टरी